दोस्तों आज रानू मंडल को कौन नहीं जानता है। रातो रात सोसल मीडिया के मदद से सूपरिश्टार सिंगर बन गई। रानू ने अपने एक इंटर्व्यू में खुद से जुड़े एक भयानक हाथसे का जिक्रिक किया। जो उसके साथ तीन साल पहले घटित हुई थी। रानू ने बताया कि एक बार वो ट्रेन में गाना का रही थी और ट्रेन चल पड़ी और उसे करीब 50 किलोमिटर दूर दूसरे स्टेशन पर उतरना पड़ा। अब उसे घर जाने के लिए ट्रेन नहीं मिल रही थी और पैसे नहीं होने के कारण बस से भी नहीं जा सकती थी। तब उसने पट्री से ही चलने का फैसला किया। रास्ते में आने वाली ट्रेन से वह मरते मरते बची। और वह पट्री से होते हुए करीब चार गंटे बाद वह घर पहुँची तो दोस्तों आपको यह न्यूज कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले आज के लिए इतना ही दन्यवाद जय हिंद